नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं समाचार, मैं हूं अजय। शुरुआत करते हैं हेडलाइंस। हरियाणा के पंचकुला में भाजपा विधायक दल की बैठक, पर्यवेक्षक के रूप में अमित शाह और मोहन यादव मौजूद। कल शपथ लेगी नई सरकार। उमर अब्दुल्ला सरकार में शामिल नहीं होगी कांग्रेस, बाहर से देगी समर्थन। सीएम पद की शपथ ग्रहण से पहले उमर अब्दुल्ला ने केंद्र के साथ मिलकर काम करने की इच्छा जताई। शंघाई सहयोग संगठन की इस्लामाबाद में बैठक जारी। शिखर सम्मेलन में विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर भारत का कर रहे हैं प्रतिनिधित्व। महाराष्ट्र में प्रत्याशियों के नाम पर चर्चा के लिए भाजपा केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक आज। कल PM Modi की मौजूदगी में झारखंड के नामों पर हुआ था मंथन। और भारत और न्यूजीलैंड के बीच बेंगलुरु में पहला टेस्ट आज। बारिश की वजह से टॉस में हो रही है देरी। चलिए अब खबरों को देखते हैं विस्तार से। सबसे पहले हरियाणा की बात करेंगे। हरियाणा में भाजपा विधायक दल की आज अहम बैठक हो रही है। बैठक में विधायक दल का नेता चुना जाएगा। बैठक के लिए विधायकों के पहुंचने का सिलसिला अब शुरू हो चुका है। मार्च में मनोहर लाल की जगह हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी बने थे और राज्य विधानसभा चुनाव में भाजपा के मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार भी थे और उनके मुख्यमंत्री पद के लिए चुने जाने की पूरी संभावना है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव हरियाणा में राज्य विधायक दल के नेता के चुनाव के लिए केंद्रीय पर्यवेक्षक हैं। पंचकुला में पार्टी कार्यालय में होने वाली बैठक में राज्य विधायक दल के नेता का चुनाव किया जाएगा। बता दें, हरियाणा में नई सरकार कल शपथ लेगी। हरियाणा में हुए विधानसभा चुनाव में भाजपा ने तीसरी बार लगातार जीत दर्ज की है। 8 अक्टूबर को नतीजे घोषित किए गए थे, जिसमें 90 सदस्यीय विधानसभा में भाजपा ने 48 सीटें जीती, जबकि कांग्रेस को 37 सीटें मिली। <clears throat> तो आज हरियाणा के लिए अहम दिन, भाजपा विधायक दल की बैठक है जिसमें चुनाव किया जाना है। माना जा रहा है कि ये जो उम्मीदवार, मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार के लिए नायब सिंह सैनी को एक बार फिर से उस पर मोहर लग सकती है। हालांकि गृहमंत्री अमित शाह और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव वहां पहुंच चुके हैं। हरियाणा में कल नई सरकार शपथ लेगी और शपथ ग्रहण की तैयारियां भी इस वक्त चल रही हैं।
निशांत राय हमारे साथ जुड़ रहे हैं पंचकुला से, जो कि इस खबर पर नजर बनाए हुए हैं। निशांत, बहुत धन्यवाद वक्त निकालने के लिए। क्या कुछ अपडेट है, किस तरह की तैयारियां हैं, थोड़ा सा वहां की जो तस्वीरें हैं वो हम तक पहुंचाइए और कल तक तो स्थिति बिल्कुल स्पष्ट हो जाएगी।
देखिए, अब से कुछ ही देर बाद केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव बीजेपी के पंचकुला दफ्तर, जो कि मेरे पीछे दिखाई दे रहा है, मैं एक बार कैमरा पर्सन से कहना चाहूंगा कि जूम करके पंचकुला बीजेपी दफ्तर दिखाएं कि उसके बाहर जो तैयारियां हैं वो नजर आ रही है। और थोड़ी देर बाद दोनों पर्यवेक्षक यहां पहुंचेंगे, जहां पर विधायक दल की बैठक होगी और विधायक दल की बैठक के बाद विधायक दल का नेता चुना जाएगा और नेता चुनने के बाद से सरकार किस तरीके की रहेगी उस पर चर्चा की जाएगी। क्योंकि खुद गृह मंत्री अमित शाह इस बैठक के लिए आ रहे हैं, तो आप समझ सकते हैं कि चीजें इतनी आसान नहीं रहने वाली हैं। बीजेपी के पास एक कसमकस है कि जिस तरीके से नायब सैनी एक नए चेहरा थे और नए चेहरे पर हरियाणा की जनता ने पूरी तरीके से विश्वास किया, तो क्या कैबिनेट भी कुछ इस तरीके से रखे जाए या अनुभवी चेहरों को भी मौका दिया जाए। तो इन तमाम चीजों को ध्यान में रखते हुए आज की बैठक में इन बातों पर चर्चा की जानी है।
चलिए, आप कह रहे हैं कि ये जो बैठक है, लेकिन सभी लोग यही समझ समझना चाह रहे होंगे निशांत कि अमित शाह जी को क्यों पर्यवेक्षक बनाया गया और हरियाणा क्यों भेजा गया? क्या कोई सरप्राइज भी तो नहीं है? क्योंकि माना जाता है कि भाई वो इतने बड़े स्तर के नेता हैं और अगर वो हरियाणा के पर्यवेक्षक के तौर पर गए हैं तो शायद कुछ सरप्राइज भी दे सकते हैं।
देखिए, अमित शाह वही नेता थे जिन्होंने पंचकुला में अपने भाषण में कहा था कि नायब सैनी के नेतृत्व में ही ये चुनाव लड़ा जा रहा है। तो इसमें संशय कम ही होना चाहिए कि विधायक दल का नेता कोई चौंकाने वाला नाम निकलकर सामने आएगा।
जी।
लेकिन कैबिनेट को लेकर किस तरीके से भूमिका तैयार की जाएगी, जैसे कि छह जाट चेहरे जीत कर आए हैं, लगभग आठ पंजाबी चेहरे जीत कर आए हैं, किनको क्या मौका दिया जाएगा, कौन से मंत्रालय दिए जाएंगे, कैबिनेट मंत्री कौन रहेगा, क्या पुराने जो खट्टर कैबिनेट में जो चेहरे थे उनको मौका दिया जाएगा या फिर इस बार हमें नायब सैनी की पूरी नई कैबिनेट देखने को मिलेगी। ये तमाम सवाल हैं, इन सवालों से पर्दा तभी उठेगा जब ये बैठक हो जाएगी और बैठक के बाद चीजें निकलकर सामने आएंगी।
लेकिन निशांत, आपको क्या लगता है कि जो हरियाणा की राजनीति है इस तीसरे टर्म में किस तरह किस ओर जाएगी? एनडीए की सरकार तीसरी बार बनी, हमने देखा कि बहुत तेजी से काम हो रहा है, लगातार कैबिनेट बैठकें जो केंद्र में हो रही हैं, आप देख रहे हैं कि एक एक के बाद एक बड़े फैसले आ, सरकार ले रही है और तीन गुना तेजी के साथ काम कर रही है विकसित भारत की ओर बढ़ने की। तो क्या हरियाणा में वही फॉर्मूला अपनाया जाएगा या फिर हरियाणा में कुछ दूसरी रणनीति के साथ बीजेपी अपने इस तीसरे टर्म को आगे लेकर के जाना चाहेगी?
देखिए, बीजेपी का सबसे पहला जो आप कह सकते हैं कदम होता है वो उसके मैनिफेस्टो में किए गए वादों को पूरा करना होता है, क्योंकि पार्टी लगातार हर चुनाव से पहले यही दावा करती है कि हमने जो गारंटी दी थी उसको पूरा किया है, मोदी की गारंटी। तो ऐसे में जो रोजगार की बात कही गई थी और तमाम चीजें जो कही गई थी वो हमें हरियाणा में भी देखने को मिलेगा। लेकिन दूसरी तरफ हरियाणा सरकार कैसी होगी, ये एक बड़ा सवाल है, क्योंकि दो बार बीजेपी यहां शासन में रही है और दूसरी बार गठबंधन की सरकार यहां पर रही थी। इस बार बीजेपी अपने दम पर पूर्ण बहुमत में आई है, तो ऐसे में क्या बीजेपी इस बार कोई यहां पर नया प्रयोग करेगी? क्या बीजेपी इस बार नए चेहरों को ज्यादा मौका देगी कैबिनेट में? किस तरीके से जो भी मुख्यमंत्री होगा उसकी कैबिनेट होगी, जातीय और क्षेत्रीय समीकरण किस तरीके से साधे जाएंगे? और सबसे बड़ी बात है, अगर हम ओथ सेरेमनी को देखें तो ओथ सेरेमनी में प्रगतिशील किसान बुलाए गए हैं, ड्रोन दीदी बुलाए गए हैं, सफाई कर्मचारी बुलाए गए हैं। तो इसका मतलब सरकार ने संदेश तो साफ दे दिया है कि हम अंतिम व्यक्ति की जो बात करते हैं उसको पूरा सम्मान देंगे।
जी।
और ऐसे में हरियाणा में जब किसानों के मुद्दे पर विपक्ष बीजेपी को घेर रहा था और अब किसान बीजेपी के साथ आए, पूर्ण बहुमत की सरकार बनी है, तो किसानों के लिए क्या-क्या नई चीजें होंगी और किस तरीके से ये सरकार किस दिशा में आगे बढ़ेगी, ये सारी चीजें देखने वाली होंगी।
निशांत, एक अंतिम सवाल आपसे ये कि चुनाव से पहले जो पूर्व गृह मंत्री थे हरियाणा के अनिल विज साहब, उनको लेकर के बहुत सारी चर्चाओं का दौर शुरू हुआ। अनिल विज ने एक तरह से दावेदारी भी की और उन्होंने दावा भी किया कि हरियाणा में तीसरी बार एनडीए की सरकार बनने जा रही है, बीजेपी की सरकार बनने जा रही है। ऐसे में क्या उनकी भूमिका को लेकर के भी कुछ गहमा गहमी आपको नजर आ रही है?
देखिए, बिल्कुल गहमा गहमी, मैंने पहले भी कहा था कि पुराने चेहरों को मौका दिया जाए या नए चेहरे को मौका दिया जाए। जो पुराने कैबिनेट मंत्री थे जिनमें एक अनिल विज भी थे, आ, क्या मौका मिलेगा या नहीं, इन तमाम बातों पर आज की बैठक में चर्चा होगी। यही कारण है खुद गृह मंत्री अमित शाह हरियाणा में पर्यवेक्षक बनकर आए हैं, ताकि पार्टी में किसी भी तरीके की अनुशासनहीनता नहीं देखने को मिले और साथ में जो ये तमाम सरकार बनाने की प्रक्रिया है शांतिपूर्ण ढंग से और सामंजस्य बनाकर और पूरी तरीके से लोकतांत्रिक ढंग से इसको पूर्ण कर लिया जाए।
बहुत धन्यवाद आपका निशांत राय, आप स्थिति पर नजर बनाए रखिए, लगातार हम आपसे अपडेट लेते रहेंगे। लेकिन ये तो तय है कि हरियाणा में अब डबल इंजन सरकार एक बार फिर से तीसरी बार एक्सेलरेटर रखने के लिए तैयार है और कौन होगा ड्राइविंग सीट पर उसका फैसला थोड़ी देर में हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, महाराष्ट्र में सभी 288 विधानसभा सीटों के लिए चुनाव 20 नवंबर को ही होंगे। अब सभी राजनीतिक दलों के लिए अहम मसला यह है कि इन पर उम्मीदवार किसे उतारा जाए। महाराष्ट्र में लगभग सभी दल किसी न किसी के साथ गठबंधन में है। बीजेपी भी महायुति का एक हिस्सा है, लिहाजा सीट शेयरिंग को लेकर के अभी चर्चाओं का दौर लगातार जारी। इन सब के बीच आज नई दिल्ली में बीजेपी मुख्यालय में केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक होनी है। इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा और अमित शाह जैसे बड़े नेताओं के साथ मिलकर के महाराष्ट्र बीजेपी के नेताओं के साथ मिलकर के बैठक करेंगे और सभी की मौजूदगी में इन प्रत्याशियों के नाम पर मंथन किया जाएगा, जैसा कि हमेशा से किया जाता रहा है। कहा जा रहा है कि महाराष्ट्र में बीजेपी की सहयोगी दलों के साथ सीट बंटवारे पर चर्चा अब हो चुकी है, ये काम लगभग पूरा हो चुका है और जल्दी ही इसका खुलासा कर दिया जाएगा। महायुति में बीजेपी के साथ साथ एकनाथ शिंदे की शिवसेना और अजित पवार की एनसीपी का गठबंधन है। दो सौ अट्ठासी सीट वाली महाराष्ट्र विधानसभा में बहुमत के लिए 145 सीट की जरूरत होती है। 2019 के विधानसभा चुनाव की बात करें तो बीजेपी को 105 सीट, शिवसेना को छप्पन सीट, एनसीपी को चौवन और कांग्रेस को 44 सीट हासिल हुई थी। एआईएमआईएम, समाजवादी और एमएनएस जैसे कई दलों ने भी जीत का स्वाद जरूर चखा। और बात करते हैं झारखंड चुनाव की, तो बीजेपी यहां पर सरकार बनाने के लिए अपनी चुनौती और अपनी चुनावी रणनीति को लगातार धार दे रही है। चुनाव की घोषणा के साथ ही पार्टी ने बीजेपी मुख्यालय में केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक की। देर रात तक चली इस बैठक में खुद प्रधानमंत्री मोदी और जेपी नड्डा समेत अमित शाह के साथ साथ झारखंड के बीजेपी अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी, चंपाई सोरेन और अर्जुन मुंडा भी मौजूद रहे। काफी देर तक प्रत्याशियों के नाम पर विचार विमर्श हुआ। अब अगले एक दो दिन में झारखंड के लिए भी पार्टी अपने प्रत्याशियों की पहली सूची सार्वजनिक कर सकती है। सूत्रों की माने तो बैठक में झारखंड की लगभग 50 सीटों के लिए उम्मीदवारों के नामों पर विचार विमर्श किया जा चुका है और पहली सूची में 35 से ज्यादा उम्मीदवारों के नाम घोषित किए जा सकते हैं। और झारखंड में दो चरणों में 13 और 20 नवंबर को मतदान किया जाएगा। 2019 विधानसभा चुनाव में जेएमएम को 30 सीटें मिली थी, कांग्रेस को 16, आरजेडी और सीपीएम को एक एक सीट मिली थी, जिसके बाद इस गठबंधन ने सरकार बनाई थी। बीजेपी को 2019 में केवल 25 सीटें मिली थी। आगे बढ़ते हैं, नेशनल कॉन्फ्रेंस के उपाध्यक्ष उमर अब्दुल्ला आज सुबह जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री पद की दूसरी बार शपथ लेंगे। उनके शपथ ग्रहण से पहले कांग्रेस ने एक बड़ा फैसला लिया है और कहा है कि उनकी पार्टी जम्मू कश्मीर की उमर अब्दुल्ला सरकार का हिस्सा नहीं बनेगी, बल्कि उमर सरकार को बाहर से अपना समर्थन देगी। बता दें कि उमर अब्दुल्ला की नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस ने जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव में गठबंधन किया था और साथ मिलकर के चुनाव लड़ा था। इस गठबंधन ने चुनाव में जीत भी हासिल की थी। उन्नीस सौ अट्ठानवे में अपनी राजनीति शुरू करने वाले अब्दुल्ला को सीपीएम, आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के अलावा पांच निर्दलियों का समर्थन भी हासिल है। जम्मू कश्मीर के नए मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ लेने से पहले उमर अब्दुल्ला ने श्रीनगर में शेख मोहम्मद अब्दुल्ला की मज़ार अनवर पर फूल चढ़ाए। इस दौरान उमर अब्दुल्ला ने कहा कि हम लोगों की समस्याओं को हल करने के लिए केंद्र सरकार के साथ काम करने के लिए तत्पर हैं।
एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, आप देख रहे हैं समाचार।
एमडीएच का किचन किंग किचन में हो तो हम सब कुछ बना सकते हैं। बैंगन का भरता, आलू गोभी, भिंडी मसाला और भी बहुत कुछ।
बेटियाँ घर की रौनक हैं। बेटियाँ घर संवारती हैं। बेटियाँ पीढ़ियाँ सजाती हैं। बेटियाँ घर की बुनियाद कहलाती हैं। बेटियों को सलाम करता है मोंगिया स्टील। स्टील का बादशाह।
भारत का वैभवशाली इतिहास, हमारी समृद्ध कलाएँ सदियों से हैं हमारी पहचान। वोकल फॉर लोकल व ग्लोबल होते भारत के कला साधक। देखिए भारत की कला संस्कृति के रंग में रंगा हमारा खास कार्यक्रम रंग तरंग, सिर्फ DDNews पर।
और नेशनल कॉन्फ्रेंस के उपाध्यक्ष उमर अब्दुल्ला आज सुबह जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री पद की दूसरी बार शपथ लेंगे। उनके शपथ ग्रहण से पहले कांग्रेस ने बड़ा फैसला लिया है और कहा है कि पार्टी जम्मू कश्मीर की उमर अब्दुल्ला सरकार का हिस्सा नहीं बनेगी, बल्कि उमर सरकार को बाहर से अपना समर्थन देगी। बता दें कि उमर अब्दुल्ला की नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस ने जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव में गठबंधन किया था और साथ मिलकर के चुनाव लड़ा था। इस गठबंधन ने चुनाव में जीत भी हासिल की। उन्नीस सौ अट्ठानवे में अपनी राजनीति शुरू करने वाले अब्दुल्ला को सीपीएम, आम आदमी पार्टी, कांग्रेस के अलावा पाँच निर्दलियों का समर्थन हासिल है। जम्मू कश्मीर के नए मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ लेने से पहले उमर अब्दुल्ला ने श्रीनगर में शेख अब्दुल अब्दुल्ला, शेख मोहम्मद अब्दुल्ला की मज़ार अनवर पर जाकर के फूल चढ़ाए। इस दौरान उमर अब्दुल्ला ने कहा कि हम लोगों की समस्याओं को हल करने के लिए केंद्र सरकार के साथ मिलकर के काम करने के लिए तत्पर हैं।
Being a chief minister of a union territory is a different matter altogether. Uh, it has its own challenges, but I hope uh, that uh, the status of a union territory is a temporary one. Uh, we uh, look forward uh, to working uh, in cooperation with Government of India uh, to resolve the people's problems. And पाँच छः साल हो गए लोगों को uh, उनको कोई सुनने के लिए तैयार नहीं था, तो हमारा फ़र्ज़ बनेगा कि हम उनकी बात सुनें और सुनी हुई बात पे अमल करें।
उधर उत्तर प्रदेश के बहराइच में हुई घटनाक्रम के बाद शहर में सुरक्षा कड़ी कर दी गई है। पूरे इलाके में आरआरएफ और पुलिसकर्मियों को तैनात किया गया है। वहीं इस हिंसा की घटना के बाद सर्किल ऑफिसर महसी रूपेंद्र गौड़ को हटा दिया गया है। इससे पहले इसी मामले में थानाध्यक्ष हरदी और एक चौकी इंचार्ज को भी निलंबित किया जा चुका है। इस मामले में आज शाम तक जिले के और भी अफसरों पर गाज गिर सकती है।
खाने पीने की चीजों को दूषित करने पर सख्त कार्रवाई के लिए उत्तर प्रदेश सरकार जल्द ही नया कानून लाने जा रही है। पिछले कुछ दिनों में खान पान की वस्तुओं में मानव अपशिष्ट, अखाद्य, गंदी चीजों की मिलावट जैसी घटनाएँ उत्तर प्रदेश में कई जगहों पर सामने आई थी। वीडियो वायरल वायरल होने के बाद योगी आदित्यनाथ सरकार ने अब कार्रवाई की थी। ऐसी घटनाओं को रोकने के लिए अब मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एक महत्वपूर्ण बैठक की है और बैठक में खान पान की वस्तुओं में मानव अपशिष्ट और गंदी चीज़ों की मिलावट पर स्थायी रोक लगाने के लिए प्रस्तावित नए कानून पर विमर्श किया गया है। खाद्य पदार्थों की पवित्रता सुनिश्चित करने के लिए कठोर कानून बनाया जाना तय किया गया है। मुख्यमंत्री ने होटल, रेस्टोरेंट्स, ढाबों, स्ट्रीट वेंडर्स से जुड़ी गतिविधियों के संबंध में सुस्पष्ट कानून तैयार करने को कहा है। योगी आदित्यनाथ ने कहा, कानून का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ कारावास और अर्थदंड की सजा सुनिश्चित होनी चाहिए। साथ ही ऐसे अपराध को संज्ञेय और अजमानती करार देते हुए कार्रवाई भी की जानी चाहिए। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू तीन दिनों की अफ्रीका के देशों की यात्रा पर हैं और भारतीय राष्ट्रपति आज मॉरिटानिया जाएंगी। मॉरिटानिया पहुंच करके राष्ट्रपति मुर्मू मॉरिटानिया के राष्ट्रपति मोहम्मद औलद शेख अल गजौनी से मुलाकात कर बातचीत करेंगी। मॉरिटानिया के प्रधानमंत्री मुख्तार औलद दजय और विदेश मंत्री मोहम्मद सलीम औलद मरजूक के राष्ट्रपति और द्रौपदी मुर्मू से मिलने की उम्मीद है। इसके अलावा राष्ट्रपति मुर्मू भारतीय समुदाय के सदस्यों के साथ बातचीत भी करेंगी। राष्ट्रपति की इस यात्रा से भारत मॉरिटानिया द्विपक्षीय संबंधों को और मजबूती मिलेगी। राष्ट्रपति मुर्मू विदेश कार्यालय परामर्श और राजनयिक पासपोर्ट धारकों के लिए वीजा छूट को कवर करने वाले चार समझौता ज्ञापनों पर हस्ताक्षर करेंगी। वहीं मॉरिटानिया के राष्ट्रपति के यहाँ राष्ट्रपति द्रौपदी के लिए रात्रि भोज का भी आयोजन किया गया है। बता दें कि मॉरिटानिया इस समय अफ्रीकी संघ का अध्यक्ष है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू 13 से 19 अक्टूबर तक तीन अफ्रीकी देशों अल्जीरिया, मॉरिटानिया और मलावी की यात्रा पर हैं। गौरतलब है कि ये किसी भारतीय राष्ट्राध्यक्ष की इन देशों की पहली यात्रा है। और हम लगातार आपको बता रहे हैं कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू तीन अफ्रीकी देशों की यात्रा पर हैं और मॉरिटानिया के राष्ट्रपति से वो मुलाकात करेंगे और इस यात्रा से दोनों ही देशों के बीच में संबंध और भी मजबूत होने की उम्मीद है। और राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू मॉरिटानिया के बाद मलावी के दौरे पर होंगी। मलावी दौरे को लेकर के यहाँ पर रहने वाली भारतीय मूल की महिलाओं में खासा उत्साह है। और इस बात की बेहद खुशी है कि पहली बार कोई भारतीय राष्ट्रपति मलावी आ रहा है और वो एक महिला राष्ट्रपति भी है। उनका मानना है कि इससे भारत और मलावी के संबंध भी मजबूत होंगे। इन महिलाओं से बात की हमारे संवाददाता अजीत द्विवेदी ने।
राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के मलावी दौरे को लेकर मलावी में रहने वाला भारतीय समुदाय खासा उत्साहित है और खासतौर पर महिलाओं की बात करें तो महिलाएं खासी उत्साहित हैं। ऐसी ही कुछ महिलाएं हमारे साथ लिलोंगवे में हैं, हम उनसे बात करते हैं।
राष्ट्रपति पहली बार मलावी में आ रहे हैं, वो बहुत बड़ी खुशी की बात है हमारे लिए और मलावी के लिए भी। और मैं 2005 से यहाँ पे हूँ, 20 साल तो हो गए हमारे यहाँ आके।
द्रौपदी मुर्मू जी इधर आ रहे, बहुत खुशी की बात है। और हमारे यहाँ भारत और मलावी के संबंध भी गाढ़े होंगे कि अच्छा है, आने की खुशी की बात है। इतना आनंद है, कभी जैसे दिवाली फेस्टिवल आ रहा है, नवरात्रि अभी गई, जैसे दिवाली अभी आ गई ऐसा लगता है हमको, द्रौपदी जी आ गए, बहुत अच्छा। और यहाँ का समाज भी आप बोले तो बहुत अच्छा, हमको जैसे कुटुंब के जैसे हम रहते हैं, सपोर्ट भी बहुत अच्छा मिलता है, सब कुछ बहुत अच्छा है यहाँ पे।
प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया यहाँ पे आ रहे हैं तो हम सब लोग मलावी और मलावी और इंडिया का जो बॉन्डिंग है वो बहुत स्ट्रांग होने वाला है वो आने के बाद। एक्चुअली हमें वो फील हो रहा है कि।
जी बिल्कुल। तो ये यहाँ पर मलावी में भारतीय समुदाय है जो कि दशकों से यहाँ पर रह रहा है और यहाँ की उन्नति और प्रगति में भारतीय समुदाय का एक बहुत बड़ा योगदान है। कैमरामैन शंभुनाथ मिश्रा के साथ Ajit Dwivedi, DD News, Lilongwe, Malawi.
और मलावी में भारतीय मलावी मूल की नई पीढ़ी तैयार हो गई है। इस इंडो मलावी जनरेशन को भी राष्ट्रपति के दौरे से काफ़ी उम्मीद है। उनका कहना है कि इस दौरे से यहाँ के भारतीय समुदाय को भी बड़ी मजबूती मिलेगी। मलावी में इस इंडो मलावी जनरेशन के बच्चों के साथ बात की हमारे संवाददाता अजीत द्विवेदी ने।
राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू मलावी आ रही हैं और मलावी आने वाली वो भारत की पहली राष्ट्रपति हैं। मलावी में बड़ी संख्या में भारतीय समुदाय भी रहता है जो कि यहाँ की आर्थिक प्रगति में बड़ा सहयोगी साबित हो रहा है। नई जनरेशन से बात करते हैं कि वो क्या सोचते हैं राष्ट्रपति के दौरे को लेकर और किस तरह वो देखते हैं भारत और मलावी के संबंध को।
सबके लिए बहुत अच्छी बात है क्योंकि पहले ऐसे कब हुआ ही नहीं है और इससे लेके यहाँ लोकल्स को भी बहुत फ़ायदा होगा क्योंकि इन्वेस्टमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर इम्प्रूव होगा और रिलेशंस इंडिया और मलावी के अच्छे होंगे, इसलिए अच्छी बात है।
पहले तो इंडिया और मलावी के रिलेशंस अच्छे होंगे और इन्वेस्टमेंट, जैसे बोला, इन्वेस्टमेंट्स अच्छे होंगे और इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे लेबर, सब लोग यहाँ के और इंडिया के लोग को बिजनेस की अपॉर्चुनिटीज मिलेगी।
बहुत अच्छा है ये और आ, नया वो होगा जैसे कि फैसिलिटीज़ और इंफ्रास्ट्रक्चर और यहाँ कल्चर्स भी ट्रेड होंगे।
बहुत अच्छी बॉन्डिंग है और प्रेसिडेंट आ रही है like for for the first time it's a great thing. It can वो इंडिया और मलावी का relation you know it it will get closer, it will be better, it can also help the economy.
बिल्कुल, तो ये वो जनरेशन है जो कि यहाँ पर पैदा हुई है, यहीं पर पली बढ़ी है और कहीं ना कहीं भारत से भी गहरा जुड़ाव रखती है। कैमरामैन शंभुनाथ मिश्रा के साथ Ajit Dwivedi, DD News, Lilongwe, Malawi.
और भारतीय प्रोफेशनल्स का मलावी को मजबूत करने में भी अहम योगदान रहा है। यहाँ पर भारतीय प्रोफेशनल्स की क्या राय है द्रौपदी मुर्मू के इस पूरी यात्रा पर, आइए आपको सुनवाते हैं हमारे संवाददाता अजीत द्विवेदी की ये खास रिपोर्ट।
मलावी में बड़ी संख्या में भारतीय समुदाय रहता है और तमाम क्षेत्रों में भारतीय समुदाय जो है वो यहाँ पर काम करता है। मलावी की अर्थव्यवस्था को लेकर तमाम जो क्षेत्र हैं उसमें भारतीय समुदाय का एक बहुत बड़ा योगदान है। हमारे साथ कुछ प्रोफेशनल्स हैं जो यहाँ पर मलावी में काम करते हैं, उनसे बात करेंगे। आप बताइए, आप यहाँ क्या काम करते हैं और किस तरीके से मलावी जो है और भारत जो है आगे बढ़ रहे हैं, साथ में उनकी जो बॉन्डिंग है वो मजबूत हो रही है?
एज ए इकोनॉमी वाइज और बिजनेस वाइज बहुत हमारा पुराना बहुत काफ़ी बॉन्डिंग है, तो हम लोग चाहते हैं कि उस बॉन्डिंग को वो लोग आगे बढ़ाए। इंफ्रास्ट्रक्चर में यहाँ की ज़रूरत है तो उसको वो डेवलप करे, रोड कंस्ट्रक्शन में यहाँ पे ज़रूरत है तो हम लोग ये चाहते हैं कि उसमें भारत और मलावी दोनों मिलकर आगे बढ़े।
मलावी अभी फ़िलहाल काफ़ी प्रॉब्लम है, यहाँ पे फॉरेक्स का बहुत बड़ा इशू है, यहाँ पे इंपोर्ट ज़्यादा है एक्सपोर्ट से, तो इंडिया और मलावी के बीच में हमारा एक्सपोर्ट एग्रीमेंट बनने वाला है ताकि यहाँ से काफ़ी चीज़ें एक्सपोर्ट हो इंडिया में एंड मलावी को कुछ फॉरेन एक्सचेंज अर्न हो।
व्यापारी संबंध जरूर से मजबूत हो गए, क्योंकि एक जो बिजनेस डेलीगेशन ग्रुप भी आ रहा है जिसके साथ हमारा अपॉइंटमेंट भी है, तो काफ़ी सारे लोगों के साथ एमओयू भी बनेंगे, तो काफ़ी सारे संबंध मजबूत होंगे।
फार्मर्स भी काफ़ी सारे उत्साहित है, क्योंकि वैसे हमारा कुछ ना कुछ बात होता रहता है, तो उनको भी पता है कि मुर्मू जी पधार रही है, तो वो भी थोड़े उत्साहित है कि अभी हमको कुछ और कुछ ना कुछ मिलेगा या फिर सहायता मिलेगी, कोई नई टेक्नोलॉजी मिलेगी, तो उस तरह से देखा जाए तो बहुत अच्छी बात है वो।
जी बिल्कुल, तो ये वो भारतीय समुदाय है जो ऐसे देश में है जिसे कि विकास की दरकार है, जहां पर तमाम विकास की संभावनाएं हैं और कोशिश है कि ये प्रोफेशनल जो हैं वो अपने हुनर से, अपनी काबिलियत से इस देश का विकास तो कर ही रहे हैं, साथ-साथ भारत का नाम भी पूरी दुनिया में रोशन कर रहे हैं। कैमरामैन शंभुनाथ मिश्रा के साथ अजीत द्विवेदी, DD News, Lilongwe, Malawi.
उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ आज से असम और मेघालय के मेघालय के दो दिनों के दौरे पर रहेंगे। उपराष्ट्रपति आज न्यू शिलांग के मावडियांग डियांग में मेघालय कौशल और नवाचार रिपो हब का दौरा करेंगे और इसकी आधारशिला रखेंगे। और इसके बाद वो शिलांग में आईटी पार्क और राजभवन का दौरा करेंगे। राज्य के मुख्यमंत्री और अन्य वरिष्ठ अधिकारियों के साथ भी मुलाकात करने का कार्यक्रम है। वहीं शाम को उपराष्ट्रपति के सम्मान में राजकीय स्वागत समारोह का आयोजन किया जाएगा। शिलांग स्थित राजभवन के दरबार हॉल में आयोजित होने वाले इस समारोह के दौरान सांस्कृतिक संध्या का आयोजन किया जाएगा। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने से आज सुबह केंद्र शासित प्रदेश दादरा और नागर हवेली तथा दमन और दीव के ग्रामीण और शहरी स्थानीय निकायों के निर्वाचित प्रतिनिधिमंडल प्रतिनिधियों के एक प्रतिनिधिमंडल ने उपराष्ट्रपति एनक्लेव में आकर के मुलाकात की।
ज्ञानवापी मामले में आज वाराणसी जिला अदालत में सुनवाई होनी है। जिला अदालत में ज्ञानवापी मूल वाद उन्नीस सौ इक्यानवे के मामले में सुनवाई होगी। इस मामले में वाद मित्र विजय शंकर रस्तोगी की ओर से दलीलें पेश की जाएंगी। आपको बता दें कि इस मामले में वाराणसी की सिविल कोर्ट में 15 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे को प्राचीन मूर्ति स्वयंभू ज्योतिर्लिंग लॉर्ड विश्वेश्वरनाथ का केस, केस दाखिल किया गया था। इस मुकदमे के मूल वादी पंडित सोमनाथ व्यास, रामरंग शर्मा और हरिहर पांडेय का निधन हो चुका है। और इलाहाबाद हाईकोर्ट में आज मथुरा स्थित श्री कृष्ण जन्मभूमि शाही ईदगाह विवाद में मस्जिद पक्ष की रिकॉल अर्जी पर बहस सुनी जाएगी। कोर्ट सभी पंद्रह सिविल वादों की एक साथ सुनवाई के आदेश को वापस लेने की मांग वाली अर्जी पर सुनवाई करेगा। आपको बता दें कि कोर्ट ने सभी पक्षकारों को ईमेल से जवाब और आपत्ति दाखिल करने की अनुमति दे दी है। यूपी के लखीमपुर में भाजपा विधायक योगेश वर्मा को थप्पड़ मारने वाले अवधेश सिंह और उनकी पत्नी पुष्पा सिंह पर एफआईआर दर्ज कर ली गई है। पुलिस रिपोर्ट के मुताबिक चार नामदर्ज और तीस से चालीस अज्ञात लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है। बता दें कि इससे पहले सोमवार को भाजपा ने अवधेश सिंह सहित उनकी पत्नी पुष्पा सिंह को पार्टी से निष्कासित कर दिया था। कोलकाता के आरजीकर मेडिकल कॉलेज में डॉक्टर के साथ दुष्कर्म और हत्या मामले में जूनियर डॉक्टर्स ने मंगलवार रात को द्रोह द्रोह कार्निवल आयोजित कर लिया। इस कार्निवल में हजारों लोग शामिल हुए और उन्होंने आंदोलनरत डॉक्टर्स के साथ एकजुटता प्रदर्शित की। डॉक्टर्स ने ममता सरकार के विरोध में मार्च निकाला, जिसे द्रोह कार्निवल का नाम दिया गया है। पिछले दिनों जूनियर डॉक्टर्स ने दुर्गा पूजा कार्निवल के बीच द्रोह कार्निवल आयोजित करने की घोषणा की थी। इसे लेकर के पश्चिम बंगाल सरकार ने निषेधाज्ञा लागू कर दी थी, जिसके बाद जूनियर डॉक्टर्स ने हाई कोर्ट का रुख किया था। कलकत्ता हाई कोर्ट की ओर से निषेधाज्ञा हटाए जाने के बाद अब जूनियर डॉक्टर्स ने द्रोह कार्निवाल शुरू किया है। पीड़िता के पिता ने जूनियर डॉक्टर्स के द्रोह कार्निवाल की सराहना की है।
ये तो डॉक्टर लोग का जीत ही है, वो तो देख रहा है, हम यहाँ से ही देख रहा है, वो लोग अभी जश्न मना रहा है।
और दिल्ली के रेजिडेंट डॉक्टर एसोसिएशन के प्रतिनिधियों के साथ फाइमा प्रतिनिधिमंडल ने दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सौरभ भारद्वाज के साथ बैठक की है। इस दौरान प्रतिनिधिमंडल ने महिला स्वास्थ्यकर्मियों के साथ यौन उत्पीड़न से संबंधित प्रमुख मुद्दों पर चर्चा की। फाइमा ने यौन उत्पीड़न के मामलों के लिए केंद्रीकृत समिति की स्थापना का विचार रखा है, जिस पर सौरभ भारद्वाज ने फाइमा के सदस्यों को आश्वासन दिया है।
मौसम विभाग ने दक्षिण भारत के कई राज्यों कर्नाटक, पुडुचेरी, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। दरअसल बंगाल की खाड़ी के दक्षिण पश्चिम में बना दबाव चक्रवाती तूफान में तब्दील हो गया है, जो 10 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उत्तर पश्चिम दिशा में आगे बढ़ रहा है। ये चेन्नई से 440 किलोमीटर, पुडुचेरी से 460 किलोमीटर और नेल्लोर से 530 किलोमीटर दूर स्थित है। तूफान के कल सुबह तक पुडुचेरी और नेल्लोर के बीच तट के पास पहुंचने की उम्मीद है। दक्षिण तट और रायलसीमा में कई जगहों पर भारी से बहुत भारी बारिश होने की संभावना है, जबकि कुछ इलाकों में अत्यधिक बारिश, भारी बारिश की संभावना जताई गई है। तट के साथ साथ 40 से 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चलने की भी उम्मीद है। मौसम में आए, आए इस बदलाव के चलते तमिलनाडु सरकार ने स्कूल और कॉलेजेस को बंद कर दिया है और कई आईटी कंपनियों के लिए जो कर्मचारी हैं उनके वर्क फ्रॉम होम के निर्देश जारी किए गए हैं। इसके साथ ही बेंगलुरु अर्बन में भी आज स्कूल कॉलेज बंद हैं। बेंगलुरु की तरह भारी बारिश के चलते पुडुचेरी सरकार ने भी पुडुचेरी और कराईकल क्षेत्र के स्कूल और कॉलेजेस में छुट्टी घोषित कर दी है। आज आंध्र प्रदेश के रायलसीमा क्षेत्र में भी भारी बारिश की आशंका जताई गई है। मौसम विभाग ने लोगों को सतर्क रहने की सलाह दी है और मछुआरों से समुद्र में न जाने को कहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एनएसजी स्थापना दिवस पर अपनी शुभकामनाएं प्रेषित की हैं। PM Modi ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा, I quote, एनएसजी स्थापना दिवस के अवसर पर भारत हमारे राष्ट्र की सुरक्षा में उनके अटूट समर्पण, साहस और दृढ़ संकल्प के लिए सभी एनएसजी कर्मियों को सलाम करता है। खतरों के खिलाफ हमारे राष्ट्र की रक्षा करने के लिए उनकी प्रतिबद्धता सराहनीय है। वे वीरता और व्यावसायिकता का प्रतीक है। अनकोट। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने एनएसजी स्थापना दिवस पर अपनी शुभकामनाएं दी हैं। केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा, एनएसजी के स्थापना दिवस पर मैं हमारे एनएसजी कैट्स कर्मियों और उनके परिजनों को हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। सर्वत्र सर्वोत्तम सुरक्षा के आदर्श वाक्य पर चलते हुए एनएसजी ने त्वरित प्रतिक्रिया, सामरिक आश्चर्य, गुप्त संचालन और त्रुटिहीन सटीकता में उल्लेखनीय विशेषज्ञता के साथ राष्ट्रीय सुरक्षा को लगातार मजबूत किया है। एनएसजी के उन बहादुरों को सलाम जिन्होंने कर्तव्य की राह पर अपने प्राणों की आहुति दे दी। हिमाचल प्रदेश के मंडी में कथित अवैध मस्जिद को लेकर के निगम आयुक्त की कोर्ट के फैसले पर स्टे लगा दिया गया है। टीसीपी यानी नगर नियोजन विभाग ने इस मामले में रोक लगाई है और 20 अक्टूबर को इस मामले में अगली सुनवाई होनी।
प्रदेश के मंडी अवैध मस्जिद के मामले ने अब एक नया मोड़ ले लिया है। 13 सितंबर को कमिश्नर कोर्ट की तरफ से अवैध हिस्से को गिराने का डिसीजन लिया गया था। इस डिसीजन पर अब जो है टीसीपी के जो प्रधान सचिव है देवेश कुमार, उन्होंने रोक लगा दी है।
मंडी के विवादित मस्जिद मामले में एक बार फिर नया मोड़ आ गया है। तेरह सितंबर को मंडी के जेल रोड स्थित मस्जिद के अवैध हिस्से को गिराने के कमिश्नर कोर्ट ने आदेश दिए थे, लेकिन इन आदेशों पर अब रोक लग गई है। नगर नियोजन विभाग यानी टीसीपी ने इन आदेशों पर रोक लगा दी है और अब इस मामले की अगली सुनवाई टाउन एंड कंट्री प्लानिंग के प्रधान सचिव देवेश कुमार 20 अक्टूबर को करेंगे। वहीं इस मामले में हिंदू संगठन भी आर पार की लड़ाई के लिए तैयार हैं। हिंदू संगठनों का कहना है कि टीसीपी कोर्ट उन्हें भी इस मामले में सुनवाई के लिए बुलाए जाए ताकि वो अपना पक्ष रख सकें।
अभी टीसीपी कोर्ट से इसमें स्टे आया हुआ है, उसकी अगली तारीख 20 तारीख को रखी हुई है, तो हम उस चीज़ का इंतज़ार करेंगे। हम तो ये चाहते हैं कि टीसीपी कोर्ट हमें भी बुलाए, हम भी अपना पक्ष रखना चाहते हैं। अगर हमें नहीं बुलाते हैं या बुलाते हैं, वो टीसीपी कोर्ट के उसमें रहेगा।
मंडी की इस मस्जिद के मामले में हिंदू संगठनों ने दो बार बड़े स्तर पर विरोध प्रदर्शन किया था और जेल रोड स्थित इस मस्जिद को अवैध बताया था। दरअसल इस मस्जिद में पहले एक मंजिला इमारत थी, लेकिन आरोप है कि बाद में दो अतिरिक्त मंजिलें बनाकर इसे तीन मंजिला कर दिया गया। इसके बाद नगर निगम आयुक्त की कोर्ट में इस मामले को लेकर शिकायत की गई और तेरह सितंबर को कोर्ट ने अवैध हिस्से को गिराने के आदेश जारी कर दिए। हालांकि अब इन आदेशों पर रोक लग गई है। वहीं देवभूमि संघर्ष समिति ने यह भी दावा किया है कि उनके पास मंडी की इस विवादित मस्जिद के अवैध होने के सबूत हैं और पूरी दस्तावेज मौजूद हैं।
हमारे पास तथ्य हैं, कागज़ हैं, जिन जिनके तहत मंडी में भी नगर निगम ने जो फैसला दिया था, तो वो तथ्य हम टीसीपी कोर्ट में भी कुछ रखना चाहते हैं। अगर बुलाएंगे तो हम जाएंगे। इसके अलावा अभी इसके बाद इंतज़ार करेंगे, बीस तारीख का इंतज़ार करेंगे। बीस तारीख के तक क्या फैसला आता है, तो जो देवभूमि संघर्ष समिति बनी है वो हाई कोर्ट जाने के लिए भी विचार कर रही है।
इससे पहले शिमला के संजौली में स्थित मस्जिद को लेकर भी हिमाचल मुस्लिम संगठन ने ऊपरी अदालत में जाने का फैसला लिया है। यानी हिमाचल में मस्जिदों को लेकर आने वाले दिनों में एक बार फिर राजनीति गर्मा सकती है।
पूरे प्रदेश से अब एक बार फिर अवैध मस्जिदों का जो ये मामला है तूल पकड़ता नजर आ रहा है। कैमरामैन ऋषिपाल के साथ DDNews के लिए प्रियंका गौतम।
और अब आइए सीधे लिए चलते हैं आपको श्रीनगर, जहां पर उमर अब्दुल्ला जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ले रहे हैं।
Omar Abdullah, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as Chief Minister for the Union Territory of Jammu and Kashmir, and that I will do right to all manner of people in accordance to the Constitution and the law, without fear or favor, affection or ill will.
I, I, sorry, I, Omar Abdullah, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as Chief Minister for the Union Territory of Jammu and Kashmir, except as may be required for the due discharge of my duties as such minister.
और आपको सीधे लिए चलते हैं पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद, जहां पर इस वक्त विदेश मंत्री एससीओ समिट में अपना संबोधन दे रहे हैं।
इलाकाई तरक्की का, अमन का, इस्तेहकाम का ख्वाहां है। तो वज़ीर आज़म ने वंस अगेन बात को इंडोर्स किया कि पाकिस्तान मुतहर्रिक है, ना सिर्फ मुतहर्रिक है बल्कि जो भी कमिटमेंट है उसको पूरा करने के लिए भी पाकिस्तान जो है वो फुली कमिटेड है। अफगानिस्तान का यहाँ पर वज़ीर आज़म ने बिलखुसूस जिक्र किया। वज़ीर आज़म ने कहा कि पाक जो अफगानिस्तान का इस्तेहकाम है वो पूरे ख़ित्ते के इस्तेहकाम के लिए बेहद ज़रूरी है और जो ख़ित्ते में मौजूद अपॉर्चुनिटीज़ हैं इलाकाई रवाबित के हवाले से, इलाकाई तआवुन के हवाले से, इस्तेहकाम के हवाले से, तरक्की के हवाले से, वो सब चीज़ें मुमकिन होंगी अगर अफगानिस्तान में अमन होगा, वहाँ पर इस्तेहकाम होगा। लेकिन इस बात को भी यकीनी बनाया जाना बेहद ज़रूरी है कि जो अफगानिस्तान की सरज़मीन है वो किसी भी मुल्क के ख़िलाफ़ दहशतगर्दाना कार्रवाइयों के लिए इस्तेमाल ना हो, ताकि ख़ित्ते की जो तरक्की है उसका इस्तेहकाम उसको यकीनी बनाया जा सके।
ख़ित्ते की डेवलपमेंट, तरक्की, मुश्तरका मुस्तकबिल के हवाले से वज़ीर आज़म का कहना है कि ख़ित्ते के मुल्कों में ट्रांसपोर्ट और तवानाई के शोबों में तआवुन के बहुत से मौक़े मौजूद हैं। इलाकाई तरक्की के लिए बेल्ट एंड रोड इंतहाई अहम मनसूबा है। पाकिस्तान और चीन इक्तिसादी राहदारी के दूसरे मरहले में दाखिल हो रहे हैं। मुश्तरका मुस्तकबिल के लिए इक्तिसादी इस्तेहकाम हम सब की ज़रूरत है। ख़ित्ते से गुर्बत के ख़ात्मे के लिए इक़दामात को तरजीह देना होगी। वज़ीर आज़म कहते हैं कि गुर्बत मुआशी नहीं अखलाकी मसला है। गुर्बत के ख़ात्मे के लिए बुनियादी वजूहात के हल पर तवज्जो देना होगी, जबकि आने वाली नस्लों को बेहतर मुस्तकबिल देना आलमी रहनुमाओं की जिम्मेदारी है। आलमी मंजरनामे पर मौसमियाती तब्दीली के चैलेंज का जिक्र किया वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने और कहा कि कुदरती आफात से निपटने के लिए मिलकर काम करना होगा। माहौलियाती ख़तरात से निपटने के लिए इज्तिमाई इक़दामात करना ज़रूरी है। रुकन मुल्कों के दरमियान तिजारत और सरमायाकारी की अपॉर्चुनिटीज़ का भी जिक्र किया वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अपने खिताब में। और इस मौके पर वज़ीर आज़म ने कहा कि मौसर मजबूत एस सी ओ खित्ते की तरक्की और इस्तेहकाम के लिए अहमियत की हामिल है। मुआशी शोबे में तआवुन और मवाक़े एस सी ओ की अहम ताकत हैं।
बिल्कुल जी, वज़ीर आज़म का नहायत मौसर और मुदल्लिल अंदाज में तमाम पहलुओं का अहाता करना जो कि ख़ित्ते की तरक्की के लिए, उसके इस्तेहकाम के लिए और उसकी मजबूती के लिए बहुत ज़रूरी है। एस सी ओ के फोरम को किस तरह से मौसर बनाया जा सकता है, उसकी अहमियत को मज़ीद कैसे बढ़ाया जा सकता है, कैसे उसकी अफादियत से फ़ायदा उठाया जा सकता है, तमाम।
एससीओ समिट में आप ये सीधा प्रसारण देख रहे थे, जहां पर जो विदेश मंत्री हैं संबोधन दे रहे थे। इस संबोधन की सारी जानकारी हम आपको थोड़ी देर में देंगे। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, आप देख रहे हैं खास समाचार।
बेटियां घर की रौनक हैं। बेटियां घर संवारती हैं। बेटियां पीढ़ियां सजाती हैं। बेटियां घर की बुनियाद कहलाती हैं। बेटियों को सलाम करता है मोंगिया स्टील, स्टील का बादशाह।
स्वागत है एक बार फिर से समाचारों में आगे बढ़ते हैं। मध्य प्रदेश के उत्पादों के निर्यात में लगातार बढ़ोतरी देखी जा रही है। राज्य में फार्मास्यूटिकल उत्पादों का सबसे ज़्यादा निर्यात किया जाता है। वित्त वर्ष 2022-23 के आंकड़ों के मुताबिक मध्य प्रदेश से सबसे ज़्यादा निर्यात अमेरिका को किया गया, जिसकी कीमत 11,230 करोड़ रुपए आंकी गई।
साल 2023-24 के आंकड़ों में निर्यात के मामले में मध्य प्रदेश भले ही देश में पंद्रहवें नंबर पर हो, लेकिन पिछले पांच साल में केवल साल 2019-20 को छोड़ दें तो प्रदेश में निर्यात के आंकड़ों में लगातार वृद्धि हुई है। राज्य के निर्यात को बढ़ाने में सबसे बड़ा योगदान यहाँ के फार्मा सेक्टर, अवशेष और अपशिष्ट, कॉटन, यांत्रिक उपकरण और टेक्सटाइल क्षेत्र का रहा है। पिछले पांच वर्षों के आंकड़ों पर गौर करें तो साल 2018-19 में चौवालीस हजार छह सौ उनतालीस करोड़ रुपए का निर्यात हुआ था, जो साल 2019-20 में घटकर सैंतीस हजार छह सौ तिरानवे करोड़ रुपए तक पहुंच गया था। उसके बाद लगातार आंकड़ा बढ़ता ही जा रहा है। साल 2020-21 में सैंतालीस हजार नौ सौ उनसठ करोड़ का निर्यात हुआ, वहीं साल 21-22 में अट्ठावन हजार चार सौ सात करोड़ रुपए का निर्यात पहुंच गया है। इसके अलावा साल 2022-23 में ये आंकड़ा पैंसठ हजार आठ सौ अठहत्तर करोड़ रुपए हो गया।
पिछले पाँच वर्षों में लगभग पचास प्रतिशत से अधिक से निर्यात आगे बढ़ चुका है। छाछठ हजार करोड़ तक मध्य प्रदेश का निर्यात पहुंच चुका है। मैं इसको इस तरह से देखता हूं कि मध्य प्रदेश के जो व्यवसायी हैं, मध्य प्रदेश के जो मैन्युफैक्चरर हैं, यह विशेष तौर पर एक्सपोर्ट में रुचि ले रहे हैं। और दूसरा, मध्य प्रदेश शासन और केंद्र शासन की जो नीतियां हैं वो इस तरह से है कि वो एक्सपोर्ट को बढ़ावा दे रही है।
2023-24 के आंकड़ों के मुताबिक सबसे ज्यादा निवेश फार्मास्यूटिकल्स क्षेत्र में हुआ। फार्मास्यूटिकल्स क्षेत्र में तेरह हजार एक सौ अट्ठावन करोड़ रुपए से ज्यादा निर्यात हुआ। वहीं दूसरे स्थान पर अवशेष और अपशिष्ट रहा, जिसमें करीब 6,533 करोड़ रुपए का निर्यात रहा। तीसरे पायदान पर कॉटन क्षेत्र रहा, जिसमें चार हजार नौ सौ इक्यानवे करोड़ रुपए का निर्यात हुआ। इसके अलावा मशीनरी और यांत्रिक उपकरणों में चार हजार आठ सौ पैंसठ करोड़ रुपए का और टेक्सटाइल क्षेत्र में चार हजार तीन सौ सैंतीस करोड़ रुपए का निर्यात हुआ।
एक जगह इसको आ, सीमित रखा नहीं है, ये ग्वालियर, भिंड, मुरैना, उज्जैन, अनूपपुर, इन सब जगह से आजकल टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स हो रहा है। सोयाबीन मध्य प्रदेश सबसे ज़्यादा उगाता है, तो यहाँ से ये नेचुरल है कि यहाँ से सोया जो ऑयल मिल है वो यहाँ से कैटल फीड, गाय गाय के खाने के लिए, हॉर्स के खाने के लिए जो जाता है वो सबसे ज़्यादा यहीं से जाएगा।
जिलेवार देखें तो मध्य प्रदेश के 10 जिलों में सोयाबीन, 6 जिलों में फार्मा और चावल के साथ ही 5 जिलों में कॉटन या उससे बने उत्पादों का बोलबाला देखने को मिला। इसके अलावा गेहूं, एल्युमिनियम आदि में भी कई जिलों से अच्छी मात्रा में निर्यात हुआ है। आदित्य श्रीवास्तव के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, DDNews.
अब मध्य प्रदेश की सरकार तमाम अलग अलग क्षेत्रों में जाकर रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव में भी देश दुनिया से आ रहे निवेशकों को इन आंकड़ों से रूबरू करा रही है। कैमरामैन चंद्रमोहन और गौरव निरुपकर के साथ आदित्य श्रीवास्तव, DDNews, भोपाल।
और गुजरात के गिर जंगलों में एशियाई शेर देखने जाना है तो आपको सावधान रहना होगा, क्योंकि गिर की लॉयन सफारी बुकिंग के लिए कई अनाधिकृत वेबसाइट्स के पर्यटकों से कई गुना ज़्यादा दाम वसूलने की खबरें अब सामने आई हैं। ये वेबसाइट्स बिल्कुल अधिकृत सरकारी वेबसाइट जैसी लगती हैं, लेकिन एजेंट्स द्वारा संचालित की जाती हैं। वन विभाग ने पर्यटकों से अपील की है कि gov.in डोमेन वाली अधिकृत वेबसाइट से ही आप बुकिंग कराएं।
गिर सफारी के लिए जाने वाले पर्यटकों को कई बार जब ऑनलाइन जब वो गिर सफारी के बारे में सर्च करते हैं तो कई ऐसे विकल्प उनके सामने आते हैं जो सरकारी विकल्प नहीं होते हैं, जो प्राइवेट एंटिटीज होती हैं, जो प्राइवेट वेबसाइट्स होती हैं, उसके परिणाम सर्च इंजन उन्हें दिखाते हैं। हमारे इस बारे में हमसे और ज़्यादा बातचीत करेंगे नित्यानंद श्रीवास्तव, जो कि principal chief conservator of forest हैं गुजरात के। इसमें सर ऐसा पर्यटकों द्वारा कहा जा रहा है कि जब वो सर्च करते हैं तो कई प्राइवेट वेबसाइट्स जो सरकारी जैसी दिखती हैं वो उनके सामने आती हैं और वो उनसे जो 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 सरकारी चार्ज है उससे ज़्यादा वसूल रहे हैं। तो ऐसे कई केसेस सामने आ रहे हैं, क्या कहेंगे, क्या कार्रवाई की गई है इस बारे में?
देखिए, इसके बारे में अभी हाल में एक ह्यूमन राइट कमीशन में एक केस भी हुआ था और उस समय ये और पास्ट में भी ऐसी इंसिडेंट्स बहुत बार देखी गई है। हम लोगों ने कई बार इस, इस विषय पे डिस्कस भी किया है। हम जब सर्च इंजन हम देखते हैं गिर नेशनल पार्क का तो प्राइवेट वाली वेबसाइट पहले आ जाती है, हमारी वेबसाइट तीसरे नंबर पे आती है।
जी। जी।
लेकिन हमारे वेबसाइट में एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है कि उसकी डोमेन जो है उसमें G O V इन लिखा हुआ है।
हम्म।
तो यदि किसी वेबसाइट में gov.in है यानी वो गवर्नमेंट की वेबसाइट हुई, कोई दूसरे वेबसाइट पे जाता है तो नॉर्मली इनकी मोडस ऑपरेंडी ऐसी हो गई है प्राइवेट ऑपरेटर्स की कि ये डेटा कलेक्ट करते हैं।
हम्म। हम्म।
ये लगभग हमारे वेबसाइट में जो ज़रूरियात है, आपके नाम, आपके टेलीफोन नंबर, आपके आधार नंबर, आपका एड्रेस एसेट्रा, ये सारी जो हमारे वेबसाइट में जो बुकिंग की ज़रूरियात है ये अपने वेबसाइट में वो कैप्चर करते हैं और उसके बाद वो डिटेल्स लेकर के हमारे वेबसाइट में वो जाकर के बुकिंग करते हैं।
जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म, हम्म।
अब जहाँ तक ये बात रहा कि वो हमारे द्वारा अधिकृत नहीं है, जब हम लोग बुक करते हैं तो पर्सन की केवल एंट्री टिकट बुक करते हैं जो लगभग आठ सौ रुपए है, लेकिन जब वो बुक करते हैं तो पर्सन की एंट्री टिकट के साथ साथ व्हीकल भी बुक करते हैं, व्हीकल के पैसे भी लेते हैं।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो आप देखेंगे कि पर पर्सन शायद वो रकम पाँच हजार, चार हजार पाँच सौ या पाँच हजार चार सौ ऐसे रकम लेते हैं।
गिर के एशियाई शेर देखने जाना है और सफारी करनी है तो बेशक कुछ बातों का ध्यान रखना जरूरी है। इसमें अगर हम बात करें तो सरकारी वेबसाइट को किस तरीके से आप एक्सेस कर सकते हैं और अगर हम आप ऑनलाइन सर्च इंजन पे जा रहे हैं तो ये सुनिश्चित करें कि आप बुकिंग जो है वो सरकारी वेबसाइट पर करें और उसके साथ ही किसी भी एजेंट के झांसे में ना आए। कैमरा पर्सन लक्ष्मण राजपूत के साथ मैं मेघना देव, DD News, गांधीनगर, गुजरात।
उत्तर प्रदेश परिवहन विभाग 2 अक्टूबर से 16 अक्टूबर तक सड़क सुरक्षा पखवाड़ा मनाए, मनाने जा रहा है। इसी कड़ी में वाराणसी परिवहन विभाग ने संत अतुलानंद कॉन्वेंट स्कूल में छात्र छात्राओं से सड़क सुरक्षा पर जानकारी साझा कर उनके सवालों का जवाब दिया और फिर शपथ भी दिलाई। इस आयोजन को लेकर के विद्यार्थी बहुत ही उत्साहित नजर आए। हमारे संवाददाता ने वहां उपस्थित परिवहन विभाग के अधिकारियों और छात्रों से बात की है।
उत्तर प्रदेश परिवहन विभाग की एक नायाब कोशिश है, सड़क सुरक्षा पखवाड़ा मना रहे हैं और संत अतुलानंद स्कूल के बच्चों के साथ शेयर कर रहे हैं कि किस तरह से आप अपनी सुरक्षा कर सकते हैं, अपने परिवार की सुरक्षा कर सकते हैं। उप परिवहन आयुक्त वाराणसी भीमसेन जी हैं। ये आप लोगों ने बच्चों के बीच ही क्यों ऑर्गेनाइज किया?
इसलिए कि हमारा जो फोकस होता है वो सबसे पहले विद्यालय होता है, क्योंकि बच्चे हमारे देश का भविष्य हैं और बच्चे बच्चे भी होते हैं, गलतियां भी करते हैं, हमारे देश के भविष्य भी हैं। दूसरे बच्चे अच्छे मैसेंजर भी होते हैं, एम्बेसडर होते हैं। इनके माध्यम से अपने परिवार को ये शिक्षा देते हैं, परिवार से समाज शिक्षित होता है, समाज से राष्ट्र शिक्षित होता है। और तीसरे ये कहा जाता है nation builds in a classroom.
ये विद्यालय संत अतुलानंद कॉन्वेंट स्कूल है, इसकी प्राचार्य हैं नीलम सिंह जी। नीलम जी, आपने ये जो परिवहन विभाग की मदद से पखवाड़ा रखा है सड़क सुरक्षा, ये बच्चों को क्या मैसेज देना चाहती हैं और अभिभावकों को?
बच्चों के माध्यम से अभिभावकों को ये मैसेज है कि जब वो सड़क पे चलते हैं तो सड़क सुरक्षा नियमों का पालन करें, जैसे हेलमेट ज़रूर लगाएँ, सीट बेल्ट ज़रूर लगाएँ, उनकी ज़िंदगी बहुत कीमती है। साथ साथ यहाँ जो बच्चे हैं, ये बच्चे भी सड़क सुरक्षा से जुड़े हुए नियमों को आज जान पाए हैं, जो कहीं ना कहीं इनके मन में रहेगा और जब ये सड़क पर जाएँगे तो इन नियमों का निश्चित रूप से पालन करेंगे।
कैसा अनुभव रहा और क्या कहना चाहेंगी आप अपने उम्र के बच्चों से?
हम आज के युवा हैं, अगर हम इन सारे रूल्स रेगुलेशंस को फॉलो नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं आने वाला भविष्य खतरे में है। हमारे कंधों पर बहुत सी जिम्मेदारियाँ हैं और हमें उन जिम्मेदारियों का पालन बहुत ही अच्छे तरीके से करना होगा।
ज़रूरी नहीं कि किसी चीज़ को सुने, हमें उसे इम्प्लीमेंट अपनी ज़िंदगी में कितना करें ये बहुत ज़रूरी होता है। हमने यहाँ बहुत कुछ जाना कि रोड पे सुरक्षा कैसे करें, कैसे चलें, गाड़ी लेके गलत तरीके, लेकिन ये तब तक नहीं ज़िंदगी में उतरता जब तक हम इसको स्वयं या फिर अपने परिवार के द्वारा ना शुरू करें।
ये जो प्रयास है वो दिखाई दे रहा है इन युवाओं के माध्यम से कि किस तरह से फलीभूत होगा, क्योंकि ये खुद जागरूक हैं और इनकी कोशिश होगी, क्योंकि ये महत्व को समझ रहे हैं कि दुर्घटनाओं को कैसे टाला जा सकता है अगर हम थोड़ी सावधानी बरतें तो। कैमरा पर्सन मनीष सिंह के साथ doctor Harikesh Bahadur Singh Gautam, DD News, Varanasi.
और भारत में इजराइल के राजदूत रउवेन अजर ने आज शरद पूर्णिमा के अवसर पर अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि मंदिर का दौरा किया है। रउवेन अजर के साथ उनकी पत्नी भी मौजूद रहीं। मीडिया से बातचीत में राजदूत रउवेन अजर ने कहा कि अयोध्या में आने वाले श्रद्धालुओं की रोज बढ़ती संख्या से पता चलता है कि ये कितना महत्वपूर्ण स्थल है। उन्होंने कहा कि रामलला के दर्शन करके वो खुद को गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं।
I was really honored to visit uh, this magnificent uh, temple in Ayodhya for the Lord Ram. I was uh, uh, moved to see the number of pilgrims that are coming uh, every day, about 10,000. Uh, and this is a testament of the importance of this place for the uh, Hindu faith. Um, as you know, uh, Israel and the people of Israel, like the people of India, are an ancient people. They have an ancient religion and tradition and heritage. And uh, I see that, uh, like we are proud of our heritage, you are proud of your heritage as well. This is something very important because devotion gives you strength and conviction. Um, and therefore, uh, I was really moved to visit here and to see the devotion of the pilgrims and the worshippers.
और जनरल उपेंद्र द्विवेदी इस समय जापान की यात्रा पर हैं। ये यात्रा भारत और जापान के बीच रक्षा सहयोग को मजबूत करने की दिशा में एक अहम कदम है। अपनी यात्रा के दौरान जनरल द्विवेदी ने जापान के रक्षा मंत्री जनरल नाकातानी के साथ मुलाकात की है। इस दौरान दोनों देशों ने अपने द्विपक्षीय रक्षा सहयोग को आगे बढ़ाने पर अपनी प्रतिबद्धता भी जाहिर की है।
भारत और कोलंबिया ने मौजूदा संबंधों को और मजबूत करने और सहयोग के नए रास्ते तलाशने पर सहमति जताई है। भारत और कोलंबिया ने नई दिल्ली में विदेश कार्यालय परामर्श के दसवें दौर के दौरान व्यापार, निवेश, ऊर्जा, आईटी सहित मौजूदा द्विपक्षीय संबंधों की समीक्षा की है। इसके साथ ही दोनों देशों ने रक्षा, नवीकरणीय ऊर्जा और रेलवे जैसे सहयोग के नए क्षेत्रों की पहचान भी की। विदेश मंत्रालय की ओर से बताया गया है कि एफओसी के दौरान दोनों ही पक्षों ने आपसी हितों के क्षेत्रीय, बहुपक्षीय और अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर भी विचारों का आदान प्रदान किया है। श्रीलंका के पर्यटन उद्योग को आगे बढ़ाने में भारतीय पर्यटक भी अहम भूमिका निभा रहे हैं। इस साल की बात की जाए तो तीन लाख से ज्यादा भारतीय पर्यटकों ने श्रीलंका की यात्रा की है, जिसमें भारत इस द्वीप में पर्यटक पर्यटन का सबसे बड़ा स्रोत बाजार बन गया है। श्रीलंका पर्यटन विकास प्राधिकरण द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार इस साल अक्टूबर के मध्य तक 15 लाख से ज्यादा पर्यटकों ने इस द्वीप राष्ट्र का दौरा किया। भारत के बाद शीर्ष स्रोत बाजारों की सूची में यूके, रूस, जर्मनी और चीन शामिल हैं। हाल ही के वर्षों में भारत और श्रीलंका के बीच द्विपक्षीय संबंधों में कनेक्टिविटी एक महत्वपूर्ण पहल रही है। साथ ही एक ओर नियमित उड़ानें और दूसरी ओर नौका सेवाओं को फिर से शुरू किया गया है और दोनों देशों के बीच यात्रा और ज़्यादा आसान और आरामदायक हुई है। विदेशी राजस्व जनरेटर में से एक है और श्रीलंका के पर्यटन अधिकारियों ने कहा है कि उन्हें 2025 में तीन मिलियन विदेशी पर्यटकों की उम्मीद है, जो पर्यटन उद्योग को कोविड के पहले के स्तर पर ले जा सकते हैं। अमेरिका ने इसराइल को आगाह किया है कि अगले 30 दिनों के भीतर गाजा में मानवीय सहायता की मात्रा बढ़ानी होगी, अन्यथा उसके लिए अमेरिकी हथियार तक पहुंच खत्म होने का जोखिम पैदा हो सकता है। विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन और रक्षा मंत्री लॉयड ऑस्टिन ने रविवार को लिखे एक पत्र में अपने इजरायली समकक्षों को आगाह किया कि ये बदलाव होने चाहिए। इस पत्र में मानवीय सहायता और हथियारों के हस्तांतरण के प्रति अमेरिकी नीति को दोहराया गया है। उत्तरी गाजा में बिगड़ते हालात और इसराइल द्वारा मध्य गाजा में एक अस्पताल में टेंट स्थल पर हमले में चार लोगों की मौत के बीच ये पत्र भेजा गया है। रक्षा विभाग के एक वरिष्ठ अधिकारी ने कल कहा कि ब्लिंकन और ऑस्टिन ने अपने इजरायली समकक्षों को इसलिए पत्र भेजा है क्योंकि उन्होंने हाल ही में गाजा तक पहुंचने वाली सहायता में कमी देखी है। ऑस्टिन और ब्लिंकन ने कहा कि इसराइल को विदेशी सैन्य मदद प्राप्त करने के लिए गाजा में राहत मदद का स्तर बढ़ाना होगा। इसराइल को लोगों के सुरक्षित पनाह की व्यवस्था करनी होगी और सुरक्षा भी प्रदान करनी होगी। उन्होंने कहा कि इसराइल के पास विभिन्न आवश्यकताओं पर कदम उठाने के लिए तीस दिनों का समय है।
और अमेरिका में राष्ट्रपति चुनाव 2024 के लिए स्विंग स्टेट्स में मतदान शुरू हो गए हैं और इसके साथ ही इलेक्टोरल कॉलेज प्रक्रिया के तहत 270 इलेक्टोरेट वोट्स भी हासिल करने की रेस शुरू हो चुकी है। जॉर्जिया में कल रिकॉर्ड संख्या में शुरुआती वोट डाले गए, जो एक स्विंग स्टेट है। जॉर्जिया को स्विंग स्टेट इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसके पास ज़्यादा संख्या में इलेक्टर्स होते हैं और जो ये राज्य जीतेगा उसके व्हाइट हाउस पहुंचने की संभावना उतनी ही ज़्यादा बताई जाती है। और जैसे जैसे अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव जो अपने अंतिम चरण में पहुंच रहे हैं, भारतीय अमेरिकी समुदाय इन चुनाव में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। भारतीय अमेरिकी हालांकि अभी भी संख्या में बहुत कम है, लेकिन एशियाई अमेरिकियों के बीच ये अब तक का सबसे बड़ा राजनीतिक रूप से सक्रिय समूह माना जा रहा है। डीडी इंडिया के अमृतपाल सिंह भारतीय मूल के किसानों से मिलने के लिए कैलिफोर्निया की सेंट्रल वैली की यात्रा पर हैं, जो एक सदी से भी अधिक समय से यहाँ पर बसे हुए हैं।
रिपब्लिकन पार्टी की ओर से उपराष्ट्रपति पद के उम्मीदवार जेडी वेंस अगर ये चुनाव जीतते हैं तो भारत के लिए भी खास होगा। दरअसल जेडी वेंस की पत्नी उषा वेंस भारतीय मूल की हैं। ऐसे में ये कहा जा सकता है कि आने वाले समय में या तो भारतीय मूल की महिला अमेरिका के राष्ट्रपति बनेंगी या फिर अमेरिका की दूसरी महिला भारतीय मूल की होगी। यह भारतीय अमेरिकी समुदाय के लिए बड़ी उपलब्धि साबित होगी। अमेरिका में भारतीय अमेरिकी समुदाय पिछले दशक में एक राजनीतिक शक्ति के रूप में उभरा है। DDNews की टीम ने अमेरिका के एक छोटे से शहर युबा सिटी की यात्रा की। यहाँ वो मिले भारतीय मूल के उन किसानों से जो यहाँ सालों से आड़ू और आलू बुखारा उगा रहे हैं।
In this area, uh, most farmer, they don't do that much row crop, but they do more like walnut, almond, peaches, prune. Uh, it's, it's big agriculture.
Yuba City में भारतीयों की कहानी 20वीं सदी के अंत में शुरू होती है, जब पंजाब के शुरुआती अप्रवासी यहाँ खेत मजदूर के रूप में काम करने आए थे। आज के वक्त में ये अप्रवासी समृद्ध किसान, व्यवसाय मालिक और पेशेवरों के एक संपन्न समुदाय में बदल गए हैं।
Started in the 1900s, right? People had came through illegally into Mexico, and they got married there with the Mexican ladies to become citizens. Then they, they went into Brawley. It called, so we have even a Sikh temple over there in Mexico. And slowly, slowly they shifted towards the north here. Like we're sitting in Yuba City, Cal-, uh, California here, Fresno area, Stockton, San Jose, all these areas, Bakersfield. That's how they shifted all along, and, uh, they have made a big change since when they came from there. But now the farming has really changed since the 1900s to now.
अप्रवासी भारतीय समुदाय आज अमेरिकी समाज में पूरी तरह से घुल मिल गया है।
We help each other. Uh, I have two Sikh neighbors, uh, by me. They've helped me harvest. I've helped them do things and given them spare things that I didn't need anymore that they can use. And so, I mean, we get along just like we do with any neighbor.
खेती करने के लिए अमेरिका आए भारतीय परिवारों की कई पीढ़ियां डॉक्टर, इंजीनियर जैसे अन्य व्यवसायों में भी गईं, लेकिन उनमें से कई अब खेती के अपने पारिवारिक पेशे की तरफ लौट रहे हैं।
जहां टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में भारतीयों का कंट्रीब्यूशन अमेरिकन सोसाइटी में काफ़ी वेल डॉक्यूमेंटेड है, काफ़ी जाना माना है और उसको एक पहचान भी मिली है। सत्या नडेला और सुंदर पिचाई जैसे लोग टेक्नोलॉजी सेक्टर में पोस्टर बॉयज़ हैं इंडियन अमेरिकन्स के। वहीं यहाँ अमेरिका की कैलिफोर्निया की सेंट्रल वैली में एग्रीकल्चर, यहाँ कृषि के क्षेत्र में भारतीयों ने जो नाम कमाया है और यहाँ की इकोनॉमी में इनकी कंट्रीब्यूशन को देखते हुए यहाँ की सोसाइटी में जो भारतीय वैल्यूज़ हैं, इंक्लूसिविटी की, टॉलरेंस की, डाइवर्सिटी की, वो लाई हैं और इसीलिए यहाँ भारतीय जो हैं अमेरिकन्स, जो इंडियन अमेरिकन्स हैं, वो सभी पॉलिटिकल पार्टीज़ इनको अग्रेसिवली परस्यू करती हैं। कैमरामैन संजय जैना के साथ Amritpal Singh, DD News, Northern California.
भारत और न्यूजीलैंड के बीच पहला टेस्ट बेंगलुरु में खेला जाना है। पहले टेस्ट के लिए अब तक टॉस भी नहीं हो पाया है। लगातार बारिश हो रही है, इसकी वजह से टॉस में देरी हो रही है। बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में खेले जाने वाले पहले टेस्ट मैच पर बारिश का साया अभी भी गहराया हुआ है। सीरीज में बांग्लादेश के खिलाफ दो शून्य की जीत दर्ज कर घर पर ही लगातार 18 टेस्ट जीत करके रिकॉर्ड बनाया था। न्यूजीलैंड के खिलाफ भारत अपने इस रिकॉर्ड को और बेहतर करना चाहेगा। समाचार के इस अंक में इतना ही। पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।